जै माताजी मित्रों मेरा नाम पंडित प्रकार जोजी स्वागत है मेरे यूट्यूब फेस्बुक चैनल एस्टरवाज मैं मित्रों इस कारेकरम में हम चर्चा करने वाले हैं अंक सास्त्र के अनुसार 2022 सभी मूलांग वालों का कैसा जाने वाला है इस कारेकरम में चर्चा करे कि कैसी होगी आपके धन की स्वास्त की परिवार की लव लाइफ करियर की इस्थती पूरे साल भर मुलांग के अनुसार तो उस कारेकरम को जरू देखेगा आज हम बात करेंगे मुलांग साथ के बारे में जिन व्यक्तियों का जन किसी भी माह की साथ सत्रा या पच्चीस तारिक को हुआ है तो उनका मुलांग साथ होगा मुलांग साथ के लोग धैरेशी और गंभीर प्रविर्थी के होते हैं आप जीवन में काफी संघर्ष करते हैं और आसान काम आपको पसंद नहीं आते अग जोतिश भवशिफल 2022 के संकेत कैनुसार वर्ष 2022 में भी आपको अपने कारेशेत्र में काफी मेहनत करनी पड़ेगी यदि प्रेम संबंधी मामलों की बात की जाए तो इस वर्ष की शिर्वात काफी कठिन होने जा रही है आपको अपने प्रेतन के साथ मतभेदों का सामना करना पड़ सकता है और आप दोनों की बीच लड़ाई जगले की भी नौबत आ सकती है जिससे आपका रिष्टा खटाई में पड़ सकता है इसलिए आपको बहत संभल कर रहना होगा यदि आपने शुरुआती 3-4 महीने निकाल लिए तो फिर आपका रिष्टा काफी मजबूत हो जाएगा और आपका प्रेतम आपको पूरी तरह से सही योग करेगा आप साथ मिलकर भविष्य के बारे में अच्छी योजनाएं बना पाएंगे विवाहित लोग अपने दामपत्य जीवन को लेकर काफी सक्रिय रहेंगे कई बार कठिन परिस्तियां भी आएंगी जब आपकी अपने जीवनसाथी से नहीं बनेगी लेकिन आप हर चनौती का डट कर सामना करेंगे और जीवनसाथी का पूरा ध्यान रखेंगे इस वर्ष जीवनसाथी को स्वास्त कष्ट परिशान कर सकते हैं इसलिए आपको उनकी सेहत का भी ध्यान रखना होगा वर्ष 2022 में आपकी जमतिती के अनुसार भविश्चिफल ये संकेत देता है कि नौकरी करने वाले लोगों को वर्ष की शुरुआत में कोई बड़ा प्रमोशन मिल सकता है यदि आप इसके लिए प्रयास करते हैं तो इस समय का पूरा लाब उठाए लेकिन कुछ आपके विरोधी इस दोरान ही आपके विरुध कोई शड़ेंद रख सकते हैं इसलिए बेहत साबधान रहे वर्ना मानहानी भी हो सकती है ये वर्ष नौकरी में अच्छी तरह सपलता दिलाएगा वेपारिवर के लोगों को थोड़ा संभल कर रहना होगा सरकारी शेत्र से संबंधित कोई परिशानी सामने आ सकती है आपना टेक्स समय पर चुकाएं और कोई भी ऐसा काम ना करे जो प्रसाशन को आपके विरुध जाना पड़े वेद्यार्तियों के लिए ये वर्ष अनुकूर रहेगा और आपने जो महलत की है उसका आपको प्रतिफल मिलेगा स्वास्त के मोर्शे पर ये वर्ष कमजोर रहने वाला है इसलिए आपको अपने स्वास्त का पूरा ध्यान रखना होगा बुलांग साथ सोला वापच्चिस तारीखे और रविवार सुमवार और गुरुवार के दिन शुब रहेंगे रंगों की बात करें तो आपके लिए हलका पीला और कफूरी रंग अनुकूर रहेगा तो इस कारेकरम में हमने चर्चा करी अंक सास्तर के अनुसार दोज़ार बाइस के राशी फल के बारे मैं अगर यह कारेकरम अच्छा लगा तो यूट्यूब्स में देख Gotam को शेर करें हमारे चैनल को सब्स्क्राईब और लाइक ज्रू करें तो मित्रो, इस कारेकरम मैं बस इतना ही मुझे दिजिए जाया मतलि मित्रो